नमस्कार दोस्तों, क्या आपने आपके आसपास रहने वाले लोगों के बारे में कभी सोचा है? क्या आपने कभी अपने साथ काम करने वाले लोगों के बारे में सोचा है? डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग आपके आसपास रहते हैं और हर प्रकार के लोग आपसे इंटरेक्ट करते हैं डेली रूटीन लाइफ में। दोस्तों, ये लोग किस प्रकार के हैं और इनका बिहेवियर कैसा है, वो आज हम इन शब्दों के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। जी, हम डे टेन में पहुंच चुके हैं। vocabulary हम लोग पढ़ रहे हैं और vocabulary thirty days to a more powerful vocabulary से हम लोग पढ़ रहे हैं। लास्ट जो हमारा लेक्चर था डे नाइन का, उसमें हमने कुछ टेस्ट परफॉर्म किए थे। अगर आपने वो टेस्ट परफॉर्म किए हैं, अगर आपने वो टेस्ट लगाए हैं, तो आपको अपना स्कोर पता लग गया होगा। और अगर आपको अपना स्कोर पता लग गया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे भी अपना स्कोर बताइए कि आपने कितने वर्ड्स अटैम्प्ट किए और कितने वर्ड्स में से आपको कितना स्कोर आया है। सपोज़ आपने टोटल में ट्वेंटी वर्ड्स को अटेंड किया है और इन ट्वेंटी में से आपको एट या फिर टेन या फिर फिफ्टीन, जो भी आपका स्कोर रहा होगा, ठीक है, ईमानदारी के साथ जो भी आपका स्कोर रहा होगा, टू बी ऑनेस्ट मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, सो दैट मुझे आइडिया लग पाए कि आप जो vocabulary पढ़ रहे हैं, जिस तरीके से आप रिवाइज़ कर रहे हैं, वो कहाँ स्टैंड करता है और आप लोग कितना अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं। मुझे खुशी होगी अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपका स्कोर कितना है। तो चलिए हम आज का अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Words about your fellow man. Fellow man मतलब आप के साथ काम करने वाले, आपके साथ रहने वाले, आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, ठीक है, आपके कॉलीग, इन सब के बारे में बात कर रहा है कि वो किस प्रकार के लोग होते हैं, उनका बिहेवियर कैसा होता है, कैसे आप उनके बारे में सोचते हैं कि वो कैसे लोग हैं, उन्हीं के बारे में ये जो वर्ड है आज हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। इस लेक्चर के दौरान या पिछले जितने भी लेक्चर हैं वो, या आने वाले जितने भी लेक्चर हैं वो, कोई भी ऐसी बात जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, वो इस बुक के माध्यम से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो हो सकता है कि किसी कुछ ऐसे वर्ड्स कभी कभार मैं बोल दूँ जिससे किसी को हर्ट हो जाए, तो मुझे किसी को हर्ट करने का मेरा कोई इंटेंशन नहीं है, मेरा कोई मकसद नहीं है। तो सो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्योरली vocabulary के माध्यम से, vocabulary पढ़ने के पर्पज़ से इस लेक्चर को देखें। अगर आप प्रिजुडाइज होके इस लेक्चर को देख रहे हैं कि या किसी और माइंडसेट के साथ आप लेक्चर को देखते हैं, ठीक है, और आपकी कोई फीलिंग हर्ट हो जाती है तो उसके लिए मैं पहले से आपको अपॉलोजी बोलता हूँ और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर ऐसा है तो आप ये लेक्चर ना ही देखें तो अच्छा रहेगा, ठीक है। हम यहाँ पर केवल और केवल वैल्यू एडिशन कर रहे हैं आपकी प्रिपरेशन में, आपकी लाइफ में, यही हमारा मकसद है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। तो चलिए हम आज का अपना वर्ड स्टार्ट करते हैं। जो पहले हमारे तीन वर्ड हैं वो वुमेंस या गर्ल्स से रिलेटेड वर्ड्स हैं कि उनको किस प्रकार से रिप्रेजेंट किया गया है इन वर्ड्स के माध्यम से। पहला हमारा वर्ड है कोके। इसका जो प्रोनाउंसिएशन रहेगा वो क्या रहेगा? कोके, ठीक है। तो कोके मतलब क्या होता है? देखिए, कोके मतलब होता है गर्ल, एक ऐसी लड़की या गर्ल प्रॉमिस जो प्रॉमिस करती है मच ज़्यादा, फ्लड्स एग्रीजियसली। एग्रीजियस मतलब होता है गंभीर, तो गंभीर रूप से, ठीक है। एग्रीजियस वर्क हो गया, एग्रीजियस केस हो गया, बहुत सारे जगहों पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है गंभीर। तो कोके मतलब ऐसी गर्ल होती है, ऐसी लड़की होती है जो बहुत ज़्यादा प्रॉमिस करती है बट फ्लर्ट करती है और डिलीवर करती है बहुत ज़्यादा कम, ठीक है, धोखा देना पसंद करती है। ऐसी लड़की के बारे में ये वर्ड यहाँ पर लिखा गया है कोके, ठीक है। आपके आसपास ऐसा बहुत सारा होगा अगर आप लड़कियों की बात कर रहे हैं या लड़कों की बात कर रहे हैं, बट ये जो वर्ड है स्पेशली वो गर्ल्स के लिए या वुमेंस के लिए बनाया है, ठीक है। बुक में इस, इस प्रकार से लिखा है, ये मेरा कोई पर्सनल थॉट नहीं है, so don't take it personally, okay. तो ऐसी लड़की, ऐसी गर्ल जो प्रॉमिस करती है मच फ्लर्ट्स एग्रीजियसली, एग्रीजियसली मतलब गंभीर तौर पे फ्लर्ट करती है और डिलीवर वेरी लिटिल और बहुत ही कम डिलीवर करती है, ऐसी लड़की के लिए वर्ड बना है ये कोके, ठीक है। और ये जो एग्रीजियस वर्ड है उसके लिए बहुत सारे यहाँ पर सिनोनिम्स भी दिए गए हैं, ज़बरदस्त, प्रबल, पक्का, कट्टर, घोर, अत्यंत बुरा या बेहद खराब, ठीक है। इस प्रकार के जो ह्यूमन होते हैं, इस प्रकार के जो ह्यूमन होते हैं उनके लिए आपके आसपास आप देखें, आपके वर्क प्लेस पर अगर आप देखें, आपके स्कूल कॉलेज में आप देखें, ठीक है, तो हर तरफ इस तरह के कोई ना कोई वर्ड, इस तरह का कोई ना कोई आदमी, कोई ना कोई औरत आपको ज़रूर मिलेगी। नेक्स्ट हमारा वर्ड है सर्स। इसका मीनिंग क्या निकलेगा? इसका, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्या है? सर्स, ठीक है। और सर्स का मतलब क्या होता है? सर्स का मतलब होता है हर प्लेजर, ठीक है। Her pleasure comes from luring man, लोगों को लुभाना और उनका नुकसान करना, उनको डिस्ट्रॉय कर देना, ठीक है। इस प्रकार लरिंग मतलब जो क्या होता है? लुभाना। लरिंग का मतलब होता है लुभाना। तो लोगों को, आदमियों को लुभाना और उनको न उनका नाश कर देना, उनको बर्बाद कर देना, ऐसी औरत, ऐसी लड़की, ऐसी गर्ल्स के लिए ये वर्ड बना है सर्स। और ऐसा कौन होता है? आपने बहुत सारी मूवीज़ में, हॉलीवुड मूवीज़ में देखा होगा, जादूगरनी या मायाविनी, ठीक है, जादूगरनी या मायाविनी। अगर आप रामायण की बात करें अगर आप रामायण की बात करें तो रामायण में शूर्पणखा के लिए आप, ठीक है, शूर्पणखा के लिए आप ये वर्ड यूज़ कर सकते हो, जादूगरनी, मायाविनी, या जो और मर्दों को लुभाती है और उनको, उनको नाश करने के लिए, उनसे फ़ायदा उठाने के लिए, उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए। ये वर्ड है हमारा सर्स। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अमेजोन। देखिए Amazon, Amazon Prime Video, Amazon shopping site, ये तो आपने सुना ही होगा, लेकिन अमेजोन का जो एक्चुअल मीनिंग होता है वो क्या होता है, देखिए she is a tall strapping. Strapping मतलब होता है कोड़े जो मारते हैं ना, कोड़े आपने सुना ही होगा, ठीक है, एक चाबुक जिसको बोलते हैं ना, चाबुक, ठीक है। तो जैसे चाबुक लगता है ना तो किस प्रकार का आपको फीलिंग बिहेवियर समझ में आता है, उसी प्रकार की ये औरत की बात कर रहा है। She is a tall strapping masculine kind of woman, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा हट्टी खट्टी वीरांगना, एडवेंचरस और हीरोइनिक टाइप की ये औरत होती है जिसके बारे में बात कर रहा है अमेजोन, ठीक है। हम जब आगे एक्सरसाइज को रिवाइज करेंगे तब ये चीज़ें आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, विरागो। विरागो मतलब क्या होता है? विरागो मतलब होता है, देखिए she is a loud mouthed, बहुत ज़्यादा मुंहफट टाइप की औरत होती है, टर्बुलेंट बैटल, हमेशा लड़ना, लड़-, लड़ना झगड़ना इसका काम होता है। विशियस नैग एंड स्कॉल्ड, हमेशा डांटती रहती है, फटकारती रहती है। विशियस मतलब क्या होता है, दुष्ट। तो इस प्रकार की औरत जब भी आपने देखा होगा आपके मोहल्ले पड़ोस में कोई ऐसी औरत होती है जो बहुत ज़्यादा लड़ाका होती है, लड़ती रहती है हमेशा, ठीक है, बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ में बोलती है, कुछ भी मुंह में आएगा बोल देगी, तो उस प्रकार की औरतों के लिए वर्ड यूज़ किया गया है virago. And she has a sharp tongue, ठीक है, बहुत ज़्यादा तेज़ तर्रार टाइप से बोलती है। एंड विशियस टेम्पर, उसका जो गुस्सा होता है वो भी हमेशा सातवें आसमान पे रहता है। ऐसी औरतों के लिए वर्ड यूज़ किया गया है विरागो। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, एडोनिस। एडोनिस वर्ड यूज़ किया गया किसके लिए, एक ऐसे हैंडसम टॉल ग्रीक गॉड, जैसे ऋतिक रोशन टाइप या धर्मेंद्र टाइप, अ, जो आदमी होते हैं ना, बहुत अच्छी पर्सनालिटी जिनकी होती है, उनके लिए वर्ड यूज़ किया गया है क्या, एडोनिश, ठीक है, Adonis. He is the handsome Greek god type. Greek god type आप ऋतिक रोशन के साथ इसको, अ, कनेक्ट कर सकते हैं, उनके लिए यूज़ किया जाता है Greek god. Who make the hearts of young girls, ठीक है, जो पसंद, जिसको जो पसंद आता है हमेशा यंग गर्ल्स को पसंद आता है या किसी को भी अच्छा लग सकता है, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल और सुंदर इंसान के लिए यूज़ किया जाता है क्या वर्ड, अडोनिश। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, जुडास। जुडास का मतलब क्या होता है, जुडास का मतलब होता है कि ऐसा व्यक्ति जो अपने ही दोस्त को धोखा दे दे, जो अपने ही दोस्त को धोखा दे सकता है मनी के लिए, पैसे के लिए या अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है, अपने फ़ायदे के लिए अपने दोस्त को भी धोखा दे सकता है। Don't trust him, he is the traitor. Traitor मतलब क्या होता है, गद्दार। And who will sell out, जो बेच देगा किसको, बेस्ट फ्रेंड को, फॉर मनी, मनी के लिए अपने बेस्ट फ्रेंड को भी बेच देगा। इस प्रकार का बिहेवियर होता है किसका? जुडास का। One who betrays under the guise of friendship, यानी जो दोस्ती के बहाने से, जो दोस्ती के बहाने से क्या करता है? बिट्रे करता है, धोखा देता है, ठीक है, ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं? जुडास। नेक्स्ट हमारा वर्ड है वल्गेरियन। वल्गेरियन बना है किससे? वल्गर से। वल्गर मतलब क्या होता है? गंदा भद्दा, ठीक है, अनसिविलाइज्ड। इस प्रकार की अगर भाषा यूज़ करता है कोई तो वो हुआ वल्गेरियन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हम यहाँ पर आज पढ़ेंगे क्या? पिडेंट। और उसके बाद एक और वर्ड हम पढ़ेंगे आज डेमागोग, ठीक है, डेमागोग। अभी चलिए देख लेते हैं इनका एक एक करके इनका मीनिंग देख लेते हैं क्या होता है। वल्गेरियन होता है, देखिए, he has vulgar taste and manners. उसके मैनर्स बहुत ख़राब हैं, टेस्ट बहुत ख़राब है, असभ्य आदमी, अनसिविलाइज्ड है, गंदा भद्दा हमेशा बोलता है, ऐसे व्यक्ति को कहते हैं क्या? वल्गेरियन। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है? पिडांट। पिडांट को आप कनेक्ट कर सकते हैं ढोंगी बाबा के साथ। ऐसे ढोंगी बाबा जिनके जो ये मानते हैं कि उनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बट एक्चुअल में वो अपनी नॉलेज का शो ऑफ कर रहे होते हैं, ठीक है, नॉलेज को दिखाते हैं, कम नॉलेज वाले बट ज़्यादा शो ऑफ करते हैं। His greatest delight is making an unnecessary show of learnings, ठीक है, वो ऐसा शो करेगा कि जैसे उसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है जिसके माध्यम से वो तुम्हें फ़ायदा पहुंचा सकता है, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है। ढोंगी बाबा के साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। डेमागोग क्या होता है? देखिए, डेमागोग मतलब ऐसा a political leader who seek support by appealing to the desires and prejudice. Prejudice का मतलब होता है पूर्व धारणा। पूर्व धारणा यानी अगर आप किसी चीज़ के बारे में, किसी विचार के बारे में पहले से तय करके बैठे हैं, ठीक है, पहले से आपने अपना मन बना रखा है, रिजल्ट निकाल रखा है, तो ऐसी फीलिंग्स को, ऐसे विचार को हम कहेंगे प्रेजुडाइस, पूर्व धारणा, पहले से आपने अपनी धारणा बनाई हुई है। Of ordinary people rather than by using rational argument. Rational argument मतलब क्या होता है? तर्कसंगत आर्ग्यूमेंट से। तो डेमागोग क्या हुआ? डेमागोग ऐसे पॉलिटिशियन हो गए जो पब्लिक को बेवकूफ़ बनाकर या पब्लिक की फीलिंग्स, ठीक है, पब्लिक की फीलिंग्स का फ़ायदा उठाकर अपना फ़ायदा, पब्लिक की फीलिंग्स का फ़ायदा उठाकर इलेक्शन जीत जाते हैं या अपना काम निकालते हैं, पब्लिक को बहला फुसला कर उनसे अपना काम निकाल लेते हैं। तो ऐसे पॉलिटिशियंस के लिए यूज़ किया जाता है डेमागोग। ओके, नेक्स्ट हमारा वर्ड है मार्टिनेट। देखिए मार्टिनेट को आप यूज़ कर सकते हैं किसके साथ में, ठीक है, अपनी डिफेंस फोर्सेस जो होती हैं, डिफेंस फोर्सेस के साथ आप इनको यूज़ कर सकते हो। हमारी डिफेंस फोर्सेस में बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन, ठीक है, हमारी डिफेंस फोर्सेस में बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन कायम होता है हमेशा, और ये डिसिप्लिन मानने वाले ही व्यक्ति को हम कहते हैं क्या, मार्टिनेंट, ठीक है। डिफेंस फोर्सेस, पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। मतलब ऐसी हर वो इंसान, ऐसा हर वो इंसान जो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन को मानता है या उसमें विश्वास करता है, ठीक है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं वर्ड क्या, मार्टिनेंट, ठीक है, मार्टिनेंट, आप इसको याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा, एक सख्त, एक सख्त अनुशासक या विशेष रूप से सशस्त्र बलों में, ठीक है, सशस्त्र बलों में क्योंकि अनुशासन वहाँ पर मस्ट होता है, उस अनुशासन के बिना तो कोई भी फोर्स चल ही नहीं सकती थी, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं मार्टिनेंट। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, साइकोफेंट। साइकोफेंट को आप देखिए, मैंने आपको एक वर्ड पढ़ाया था क्या, ऑब्सिक्वस, ठीक है, ऑब्सिक्वस, ऑब्सिक्वस मैंने आपको वर्ड पढ़ाया था। ऑब्सिक्वस का मीनिंग भी सेम ही होता है, चापलूस, ठीक है। रेस्टोरेंट वाला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था। रेस्टोरेंट में क्या होता है, रेस्टोरेंट में अगर उसको लगता है वेटर को कि वो आप उसको टिप देने वाले हैं तो वो आपकी चापलूसी करना शुरू कर देगा, ठीक है, आपके, या फिर अगर आप बॉस हैं, किसी कंपनी को चला रहे हैं, तो आपके जो कॉलीग्स हैं या आपके अंडर में जो काम करने वाले लोग हैं वो प्रमोशन के लिए कभी-कभी ये काम कर सकते हैं, ठीक है। They, they will be called क्या, साइकोफेंट या फिर ऑब्सिक्वस। ओके, नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्लेयरवोयेंट, ठीक है, क्लेयरवोयेंट। क्लेयरवोयेंट का क्या मतलब होता है, देखिए यहाँ पर क्लेयरवोयेंट का मतलब होता है one who can see the future, Divya दृष्टि होती है इसके पास, ये फ्यूचर देख सकता है, ऐसा व्यक्ति जो फ्यूचर देख सकता है या फ्यूचर के बारे में इमेजिन कर सकता है, बता सकता है, तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं, क्लेयरवोयेंट, ठीक है। नेक्स्ट हमारा देखिए कुछ और वर्ड्स हैं जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बट यहाँ पर हम उनका एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं, जल्दी से आपको बता देते हैं। टायरो मतलब होता है जो अनस्किलफुल होता है, जो नेव होता है, ठीक है, नेव जो व्यक्ति होता है यानी नया जो व्यक्ति होता है उसके लिए यूज़ किया जाता है टायरो या अनस्किलफुल। इसके लिए आप याद रखिएगा टायरो मतलब अनस्किलफुल या नया व्यक्ति, ठीक है। फिलोलॉजिस्ट मतलब क्या होता है, फिलो मतलब होता है लैंग्वेज और लॉजिस्ट मतलब होता है स्टडी, ठीक है। जो लैंग्वेज की स्टडी करता है उसको कहते हैं फिलोलॉजिस्ट, स्टडी ऑफ लैंग्वेज, ठीक है। इसके लिए आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट होता है क्या, एग्नोस्टिक। एग्नोस्टिक मतलब होता है संशयवादी, संशयवादी या जिसको हमेशा डाउट रहता है कि भैया भगवान एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है। इसके लिए वर्ड है क्या, एग्नोस्टिक। एथीस्ट, एथीस्ट होता है नास्तिक, नास्तिक जो भगवान में नहीं मानता है, one who doesn't believe in God, वो होता है क्या, एथीस्ट। नेक्स्ट वर्ड है ईगोइस्ट। ईगोइस्ट मतलब होता है सेल्फ सेंट्रिक आदमी, ठीक है, सेल्फ सेंट्रिक जो केवल और केवल अपनी फीलिंग्स के बारे में, अपने ही बारे में सोचना पसंद करता है, ऐसे व्यक्ति को कहते हैं सेल्फ सेंट्रिक या ईगोइस्टिक आदमी। नेक्स्ट वर्ड है एस्थीट। एस्थीट का मतलब होता है जो एस्थीट का मतलब होता है जो एस्थेटिक सेंस से ये आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। एस्थेटिक सेंस, एस्थेटिक सेंस मतलब जो गुड टेस्ट या फाइन टेस्ट या फाइन आर्ट रखता है किसी भी चीज़ को परखने में, ठीक है, जो किसी भी चीज़ को परखने में अच्छी नॉलेज रखता है उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं एस्थेट। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या? फिलेटलिस्ट। फिलेटलिस्ट मतलब क्या होता है? One who collect, one who collect क्या? स्टैम्प। ये स्टैम्प कलेक्ट करने वाले व्यक्ति को हम कहते हैं फिलेटलिस्ट। इसको मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है। देखिए, अलग-अलग समय में अलग-अलग स्टैम्प्स रिलीज़ होते हैं, गवर्नमेंट रिलीज़ करती है। तो इसका शौक़ होता है, इसका क्या शौक़ होता है कि वो सभी जो स्टैम्प्स होते हैं, मान लो आज़ादी से पहले किस प्रकार के स्टैम्प्स चलते थे 1947 से पहले, या आज़ादी के बाद अलग-अलग साल में कौन-कौन से स्टैम्प्स रिलीज़ हुए हैं, उन सभी को मेमोरी के तौर पे, यादगार के तौर पे कलेक्ट करके रखता है अपने पास। तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं? फिलेटलिस्ट। ओके, नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या? नुमिस्मेटिस्ट। नुमिस्मेटिस्ट क्या होता है? नुमिस्मेटिस्ट वो होता है one who, one who collect क्या, ये क्या कलेक्ट करता है? कॉइन्स, ठीक है, वन हु कलेक्ट कॉइन्स। बहुत सारे कॉइन्स कलेक्ट करता है, आज़ादी से पहले के, आज़ादी के बाद के, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के कॉइन्स को कलेक्ट करेगा, ठीक है। या फिर मुगल काल में कौन से कॉइन्स चलते थे, अगर वो कहीं मिल जाए तो उनको भी कलेक्ट करेगा। इसको शौक होता है इन चीज़ों को कलेक्ट करने का, कॉइन्स को कलेक्ट करने का शौक होता है किसको? नुमिस्मेटिस्ट। वर्ड क्या है? नुमिस्मेटिस्ट, ठीक है। देखिए ये वाला जो शौक है ना नुमिस्मेटिस्ट, ये मोर और लेस कुछ हद तक तो मेरे, मैं भी रखता हूँ, क्योंकि मेरे पास ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट लगभग ट्वेंटी कंट्रीज़, मेरे पास लगभग लगभग बीस कंट्रीज़ के करेंसी आपको मिलेगी, ट्वेंटी कंट्रीज़, ठीक है। क्यों? क्योंकि लगभग मैं बीस कंट्रीज़ में गया हूँ, ठीक है, बीस कंट्रीज़ में मैं अभी तक घूम चुका हूँ, गया हूँ ड्यूटी के पर्पज़ से। तो मेरे पास लगभग इन सभी कंट्रीज़ के जहाँ जहाँ भी मैं गया हूँ सबके जो कॉइन्स हैं, किसी किसी कंट्री के तो कॉइन्स भी हैं और किसी किसी कंट्री की जो करेंसी है, ठीक है, नोट जो बोल होते हैं कागज़ वाले, वो भी मेरे पास अवेलेबल हैं, ठीक है। तो हर कंट्री में अलग अलग, देखो हर आदमी का अलग अलग शौक होता है, किसी का कॉइन्स कलेक्ट करने का होता है, किसी का स्टैम्प्स कलेक्ट करने का होता है, और भी कई तरह के शौक लोग रखते हैं, उनके लिए भी डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स दिए गए हैं। वो भी हम आगे आने वाले जो हमारे चैप्टर्स हैं उसमें पढ़ेंगे कि किस, किस प्रकार से लोग शौक रखते हैं और क्या-क्या उनके वर्ड होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे चलते हैं। हमारा अगला वर्ड क्या है? ओके, एक हमारा वर्ड और दिया गया है क्या? गौरमे। गौरमे मतलब होता है वन हु, आप इसको ड्रिंक और फूड से कनेक्ट कीजिए। गौरमे मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत बढ़िया खाना, बहुत बढ़िया पीना पसंद करता है और उसकी अच्छी नॉलेज रखता है, ऐसे व्यक्ति को कहते हैं गौरमे। ये हमेशा आपको रेस्टोरेंट, ठीक है, रेस्टोरेंट के बाहर या इस तरह से भी आपको लिखा हुआ मिल जाएगा ये वाला वर्ड गौरमे। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कोयनाशोर। कोयनाशोर का मतलब क्या होता है? इसको आप प्रोनाउंस ऐसे ही करेंगे, ठीक है, कोनासोर।
तो कॉइनसोर का मतलब क्या होता है? कॉइनसोर ये क्रिटिकल जज होता है, मतलब एक क्रिटिकल जज होता है किसी भी चीज़ के बारे में, एक बहुत अच्छी शार्प नॉलेज रखता है और उसको क्रिटिक्स, ठीक है, उसको क्रिटिसाइज़ कर सकता है। और क्रिटिसाइज़ कौन कर सकता है? क्रिटिसाइज़ वही कर सकता है जो प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीज़ें जानता है उस चीज़ के बारे में, ठीक है। तो कॉइनसोर वो व्यक्ति होता है जो क्रिटिकल नॉलेज रखता है या जज, क्रिटिकल जज होता है जो, ठीक है, यानी जांच परखने वाला व्यक्ति होता है, नॉलेज वाला व्यक्ति होता है जो प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीज़ें जानता है किसी भी चीज़ के बारे में, चाहे खाना हो, पीना हो, कपड़े हो, ठीक है, या सोशल लाइफ हो, हर चीज़ के बारे में। तो ये फाइन आर्ट्स की अगर हम बात करें, फाइन आर्ट को भी आप इससे कनेक्ट कर सकते हो। फाइन आर्ट यानी आर्ट के बारे में भी ये बहुत अच्छी नॉलेज रखता है और अपना जजमेंट दे सकता है कॉइनाशोर। जबकि गौरमे क्या होता है? गौरमे केवल और केवल फूड एंड ड्रिंक की नॉलेज रखता है या उसके अच्छे, अच्छा खाना कहाँ मिलेगा या अच्छा खाना कैसा होता है, ठीक है, इसके नॉलेज रखता है गौरमे। और कॉइनाशोर ये सभी प्रकार के फील्ड में अच्छा क्रिटिक होता है। तो दोस्तों ये हमने वर्ड पढ़ लिया आज यहाँ पर। <clears throat> मेरे ख्याल से दस से ज़्यादा ही वर्ड आज हमने रिवाइज़ किए हैं। अब हम इनको अपनी एक्सरसाइज के माध्यम से रिवीजन करने की कोशिश करते हैं। चलिए हम चलते हैं पहली एक्सरसाइज के ऊपर। और ही यहाँ पे पढ़िए क्या, can you fill the blank line with the word that fits each each description. यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन दिए गए हैं और सामने एक सिंगल वर्ड लिखा है, उससे आपको पहचानना है कि वो क्या वर्ड है, ठीक है, उससे आपको पहचानना है कि वो वर्ड एक्चुअल में है क्या। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा वर्ड है क्या, he does not believe in God. तो आपको पता ही है अगर कोई भगवान में विश्वास नहीं करता है तो उसका, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं, बताइए, आपको रिवीजन आपने किया ही होगा, कल भी आपने रिवीजन किया है, उससे पहले भी आपने रिवीजन किया है। तो जो भगवान में विश्वास नहीं करता है उसके लिए क्या वर्ड है, उसके लिए वर्ड है हमारे पास एथीस्ट। इसके लिए वर्ड है हमारे पास एथीस्ट। नेक्स्ट है he is a skillful practitioner of some art, skillful practitioner of some art, ठीक है, इसके लिए हमारे पास क्या वर्ड है, वर्चुअसो, ठीक है, इसके लिए वर्ड है virtuoso. Next, he collects rare coins, यह भी मैंने आपको बताया था, कॉइन्स नुमिस्मैटिस, नुमिस्मैटिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट है he has an unusual appreciation of beauty, appreciation, unusual appreciation of beauty, इसके लिए हमारे पास क्या वर्ड है, एस्थीट, ये हमारे पास वर्ड था। एस्थीट को मैंने आपको और बताया था एस्थेटिक सेंस, जिसकी बहुत अच्छी एस्थेटिक सेंस होती है, जो बहुत ज़्यादा अच्छा सोच सकता है या जो बहुत ज़्यादा अच्छा देख सकता है, ठीक है, जिसकी यानी जैसे ड्रेस सेंस बहुत अच्छी हो गई, खाना पीना बहुत अच्छा करेगा, तो ऐसे व्यक्ति को हम कहते हैं एस्थेटिक सेंस वाला व्यक्ति। और इसके लिए इसने क्या बोला है, he has an unusual appreciation of beauty, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, he is a ostentatious about his learning. Ostentatious का मतलब होता है दिखावटी, ठीक है, और जो अपनी लर्निंग को, अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताता है, उसके लिए हमने आपको क्या वर्ड बताया था, उसके लिए वर्ड था पिडांट, ढोंगी बाबा मैंने इसके लिए आपको बताया था। Next, he will betray a friend, अपने फ्रेंड को ही धोखा दे देगा, उसके लिए क्या वर्ड था, जुडास, ठीक है, जुडास उसके लिए वर्ड था, जो अपने दोस्त को मनी के लिए अपने दोस्त को भी धोखा दे सकता है। नेक्स्ट है she is a flirt. Flirt के लिए हमने आपको वर्ड बताया था कोके, ठीक है, इसके लिए क्या वर्ड था, coquette, C O Q U C O Q U E T T E, coquette, ठीक है, स्पेलिंग्स को याद रख कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा वर्ड है she is a destructive siren. Destructive sirens मतलब जो अपने प्लेजर के लिए आदमी को, आदमी का नाश करने की कोशिश करती है या पसंद कर, करने की कोशिश करती है, या फिर इसको मज़ा आता है आदमी को, उनको बर्बाद करने में इसको मज़ा आता है। ऐसी औरत के लिए हमने क्या वर्ड यूज़ किया था, सर्स। ऐसी औरत के लिए वर्ड था C I R C E, circe, ठीक है। तो इनको आप थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, इनको आप देख लीजिएगा, जब आप रिवाइज करेंगे तो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएगी। नेक्स्ट, इसी के कॉन्टिन्यूस में आगे हम पढ़ते हैं, he is an offensive sticker, offensive stickler for discipline, ठीक है, he is an offensive stickler for discipline. Discipline के लिए बहुत ज़्यादा, अ, जोर दिया गया है, यानी डिसिप्लिन इनको चाहिए अपनी लाइफ में या अपने कामकाज में, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन वाला व्यक्ति होता है। तो ऐसे आदमी को क्या बोलते हैं, ऐसे आदमी को बोलते हैं मार्टिनेंट। मार्टिनेंट, मार्टिनेंट वर्ड था इसके लिए, ऐसे आदमी के लिए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, नंबर टेन। नंबर टेन है he lives only for himself, केवल अपने बारे में सोचता है, अपने ईगोइस्ट, ठीक है, ईगोइस्ट, इसके लिए वर्ड था ईगोइस्ट। इलेवन नंबर है he lives a simple and austere. Austere का क्या मतलब होता है, सीधा साधा, ठीक है, ऑस्ट्रे का मतलब होता है सीधा साधा, बिल्कुल सिंपल जीना पसंद करता है। और इसके लिए हमारे पास वर्ड था ascetic, ascetic. Next number twelve, he bootlicks, मतलब he bootlicks the rich and powerful, यानी जो चापलूसी करना पसंद करता है, उसके लिए हमारे पास क्या वर्ड था, एस से तो बनता है क्या, साइकोफेंट, साइकोफेंट। और, और दूसरा वर्ड क्या था इसके लिए, ऑब्सिक्वस, जो ऑब्सिक्वस से, ओबी से बना था। नेक्स्ट है number thirteen, he is a false leader of the common people, false leader, demagogue, जो अपने आप को डामागोग, जो अपने आप को फॉल्स लीडर यानी जो अपने आप को पब्लिक का लीडर बताता है बट उनकी फीलिंग्स के साथ खेलता है और फीलिंग्स का फ़ायदा उठाकर अपना फ़ायदा बना लेता है, ऐसे लीडर को बोलते हैं डेमागोग। बैड पॉलिटिशियंस के साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट फोर्टीन हमारा वर्ड है कि he is not sure whether or not God. God है कि नहीं है इसको नहीं पता, इसके लिए वर्ड क्या था? Agnostic. Agnostic. Number fifteen, he claims that life is completely futile, मतलब निरर्थक है लाइफ, ठीक है, कंप्लीटली निरर्थक है। तो इसके लिए क्या वर्ड था हमारा? नंबर फिफ्टीन के लिए हमारा वर्ड था फ्यूटिलिटेरियन। फ्यूटिलिटेरियन, इसके लिए वर्ड है फ्यूटिलिटेरियन, जो समझता है कि लाइफ बिल्कुल क्या है, निरर्थक है, लाइफ में कोई स्वाद नहीं है, तो इसके लिए वर्ड है futilitarian. Number sixteen, she is a masculine woman, she is a masculine woman, और मस्कुलाइन वुमन के लिए तो एक ही वर्ड है क्या? अमेजोन, ठीक है, अमेजोन से आपको समझ आ जाएगा, अमेजोन के जंगल जो ब्राज़ील में है उनसे भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। Number seventeen, she has a sharp tongue. Sharp tongue वाली जो औरत होती है ना, जो हमेशा लड़ाई झगड़ा करती रहती है, ठीक है, विशियस टेम्पर होता है जिसका बहुत ज़्यादा गुस्सा हमेशा उसके नाक पर ही रहता है, तो ऐसी औरत के लिए हमारे पास क्या वर्ड था जो हमने पढ़ा है, वो था virago. Next eighteen, he has good taste in food, ठीक है, जिसका फूड में बहुत ही अच्छा टेस्ट है, उसके लिए वर्ड था गौरमे, उसके लिए हमारे पास वर्ड था गौरमे। नेक्स्ट नाइनटीन नंबर देखिए, he is extremely handsome, Adonis. Extremely handsome, Greek god वाला एग्जाम्पल आप इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं, एडोनिश। क्या था? एडोनिश। इनके आंसर्स मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। बहुत ज़्यादा होचपोच हो जाता है, इसलिए इसको क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये हो गया नाइनटीन, नाइनटीन का मतलब हो गया एडोनिश, हमने कर दिया। Number twenty, he is a coarse and uncouth. देखिए कोर्से का मतलब होता है गंवार और अनकाउथ का मतलब होता है खुरदुरा। तो इस प्रकार का जो आदमी होता है ना, वो क्या होता है, he is a coarse and uncouth, बहुत ज़्यादा गंवार, खुरदुरा, खुरदुरा इन द सेंस अनसिविलाइज्ड आदमी के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास क्या वर्ड था, वल्गेरियन, जो बहुत असभ्य होता है, गंदा भद्दा बोलता है, vulgarian. Twenty one, he is a beginner in his profession, profession में बिगिनर है, तो उसके लिए क्या वर्ड था, tyro, T Y R O, tyro. Twenty two, he is a student of words, ठीक है, he is a student of word, he is हाँ, फिलोलॉजिस्ट इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो, मतलब जो लैंग्वेज यानी वर्ड्स की स्टडी करता है, वन हु स्टडी वर्ड्स या one who study in the languages, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं क्या, फिलोलॉजिस्ट, ठीक है। Next twenty three, he says he can see things that you can't, ठीक है, आप नहीं देख सकते बट वो देख सकता है फ्यूचर की चीज़ें, तो उसके लिए हमारे पास क्या वर्ड था देखिए, ठीक है, क्लेरोयंट इसके लिए वर्ड था हमारे पास। नंबर 24, ऑथोरिटेटिव जज एंड क्रिटिक इन सम फाइन आर्ट और अदर एरियाज ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है, इसके लिए हमारे पास क्या वर्ड था, मतलब क्रिटिकल जज है ये, ठीक है, some fine arts, some fine arts और अदर एरियाज ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है, जहाँ भी एक्सीलेंस की बात आती है ना वहाँ पर इसका टेस्ट हमेशा अव्वल दर्जे का होता है। और इसके लिए हमारे पास वर्ड था क्या, कोइनाशोर, ठीक है, इसके लिए हमारे पास वर्ड था कोइनाशोर। और नंबर 25, ही इज कलेक्ट स्टैम्प्स, इसके लिए वर्ड था क्या, अ, जो स्टैम्प्स को कलेक्ट करता है उसके लिए हमारे पास वर्ड है, अ, philatelist, one who stamp, one who collect stamps, philatelist. और जो कॉइन्स को कलेक्ट करता है उसके लिए क्या था, न्यूमिस्मेटिस्ट। तो इनके आंसर्स मैं आपको अभी यहाँ दिखा देता हूँ, आप इनको देख के रिवाइज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारी जो एक्सरसाइज है उसको हम यहीं से फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ पर तीन चार जितने भी सामने इनके वर्ड्स दिए गए हैं, इन्हीं में से आपको चूज़ करना है कि इसके लिए कौन सा अच्छा वर्ड है। जैसे कोके, कोके के लिए सबसे बढ़िया क्या वर्ड है, फ्ल-, ये फ्लर्ट वाला, ठीक है। कोके कौन सी औरत के लिए यूज़ किया गया था, जो फ्लर्ट करती है। नंबर दो है हमारा क्या, सरस। और सरस क्या था, अनवर्दी, अनवर्दी, अनअप्रोचेबल और नैगिंग। सरस का मतलब क्या था, सरस का मतलब मैंने आपको बताया था, ऐसी औरत यानी जादूगरनी, मायाविनी औरत के लिए हम सरस यूज़ कर रहे थे, ठीक है, जो लरिंग करती है मैन को, यानी लुभाती है और लुभाकर क्या करती है, उसको अपने वश में कर लेती है अपने फ़ायदे के लिए। फ्लर्टियस या अनवर्दी इसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो कोके के लिए था फ्लर्टियस और सरस के लिए क्या था, अनवर्दी। नंबर तीन है अमेजोन। अमेजोन के लिए हमने आपको वर्ड क्या बताया था, बिग, ठीक है, बिग बड़ा। नंबर फोर विरागो। विरागो कैसी, अ, किसके लिए हम यूज़ कर रहे थे, विरागो हम यूज़ कर रहे थे, देखिए विरागो का मतलब इधर भी आप देख सकते हैं, ये रहा, देखिए she has a sharp tongue and a vicious temper, तो इसके लिए हमने वर्ड, वर्ड यूज़ किया था विरागो। तो फियर्स इसके लिए आ जाएगा, जिसका बहुत ज़्यादा गुस्सा हमेशा सातवें आसमान पर रहता है। नेक्स्ट है अडोनिस। अडोनिस मतलब क्या होता है, गुड लुकिंग, ठीक है, गुड लुकिंग को अडोनिस कहते हैं। जुडास, जुडास मतलब वो जो दोस्त को धोखा दे सके, ठीक है, अनएज्यूमिंग, अनअप्रोचेबल या अनवर्दी, इसके लिए भी अनवर्दी यूज़ कर सकते हैं, जुडास के लिए भी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है हमारा सेवन, क्या, फ्यूटिलिटेरियन। फ्यूटिलिटेरियन का मतलब मैंने आपको बताया था क्या, पेसिमिस्ट, ठीक है, पेसिमिस्ट होता है। एंड फ्यूटिलिटेरियन कहता है कि कोई मज़ा, कोई, अ, हर्षोल्लास नहीं है ज़िंदगी के अंदर, ठीक है, एकदम पैसिव लाइफ जीना पसंद करता है फ्यूटिलिटेरियन। नंबर एट है वल्गेरियन। वल्गेरियन मतलब जो गंदा भद्दा बोलता है हमेशा, क्रूड, हम इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। ओके, नंबर नाइन क्या था, पिडांट। पिडांट का मतलब क्या होता है, ढोंगी, ठीक है, पिडांट का मतलब होता है ढोंगी, यानी जो हमेशा अपनी नॉलेज को बड़ा चढ़ाकर बताता है, ठीक है, अपने आप को हमेशा करेक्ट करने की कोशिश करता है। अलेवन है इगोइस्ट। इगोइस्ट मैंने आपको बताया था, जो सेल्फ सेंटर्ड आदमी होता है इगोइस्ट होता है। असेटिक मतलब, ठीक है, असेटिक मतलब क्या होता है, जो हमेशा सिंपल लाइफ जीने की कोशिश करता है या हमेशा सिंपल लाइफ ही जीता है, ठीक है। इसके लिए वर्ड क्या है, ठीक है, ये वाला वर्ड है प्यूरिटेनिकल। नंबर ट्वेल्व है एस्थीट। एस्थीट का मतलब होता है टेस्टफुल, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा हमेशा, एस्थीट मतलब होता है जो फाइन नॉलेज रखता है, अच्छा पहनने, अच्छा खाने, ठीक है, अच्छी लाइफ जीने में नॉलेज रखता है, एस्थीट का मतलब होता है। एस्थेटिक सेंस, ठीक है, एस्थेटिक सेंस मतलब होता है जो हमेशा क्वालिटी कपड़े पहनेगा, क्वालिटी शूज़ पहनेगा, ठीक है, क्वालिटी लाइफ जिएगा, ऐसे व्यक्ति के लिए हम यूज़ करते हैं एस्थेटिक। नेक्स्ट हमारा वर्ड है नंबर थर्टीन डेमागोग, ठीक है, फॉल्स लीडर इसको हम बोलते हैं, फॉल्स लीडर हम इसको बोलते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, ये करता है थर्टीन किस प्रकार की लोगों को, लोगों की फीलिंग्स का फ़ायदा उठाकर अपना फ़ायदा कर लेता है। तो डेमागोग के लिए यहाँ पर वर्ड ट्रेटरियस नहीं, ट्रबल मेकिंग और टेम्परेट, यस ट्रबल मेकिंग ऐसे हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। नंबर फोर्टीन है मार्टिनेंट। मार्टिनेंट मतलब होता है जो डिसिप्लिन को पसंद करता है, ठीक है, डिमांडिंग, हमेशा डिमांडिंग होता है कि हर किसी की लाइफ में डिसिप्लिन होना ज़रूरी है, तो इसके लिए हम हमने यहाँ पर क्या वर्ड दिया है, डिमांडिंग। नेक्स्ट है साइकोफेंट। साइकोफेंट होता है चापलूस, ठीक है, सिंसियर इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो, सिंसियर। नंबर सिक्सटीन है एथीस्ट। एथीस्ट मतलब जो भगवान में विश्वास नहीं करता है, ठीक है, इरिलीजियस, इरिलीजियस कह सकते हैं। एग्नोस्टिक मतलब जो कंफ्यूज है कि भगवान है या नहीं है। गुड फियरिंग या स्केप्टिकल, स्केप्टिकल इसके लिए वर्ड है, किसके लिए, एग्नोस्टिक के लिए। ओके, एटीन है टायरो। टायरो मतलब होता है अनस्किलफुल, ठीक है, जो नया है, जिसके पास अभी इतना एक्सपीरियंस नहीं है, अनस्किलफुल आदमी को कहते हैं टायरो। नंबर नाइनटीन वर्चुओसो। वर्चुओसो मतलब होता है क्या, स्किल्ड, ठीक है, वर्चुओसो मतलब जिसके अंदर स्किल्ड होती है उसको कहते हैं वर्चुओसो। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, फिलोलॉजिस्ट, ठीक है, जो वर्ड्स की स्टडी करता है या फिर लैंग्वेज की स्टडी करता है, स्कॉलरी इसके लिए वर्ड यहाँ पर दिया गया है। नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन है क्लेयरवोयंट। क्लेयरवोयंट मैंने आपको बताया था जो भविष्य देख सकता है, प्रोफेटिक, जिसमें प्रोफेटिक, प्रोफेटिक मतलब क्या है कि जिसमें भविष्य देखने की ताकत या शक्ति होती है, उसके लिए यह वर्ड है क्या, क्लेयरवोयंट। नेक्स्ट है हमारा वर्ड क्या, फिलेटलिस्ट। फिलेटलिस्ट मतलब कौन होता है, जो स्टैम्प्स को कलेक्ट करता है, ठीक है, और न्यूमिस्मेटिक्स क्या होता है, जो कॉइन्स को कलेक्ट करता है, ठीक है, यानी कॉइन इन्वॉल्व और ये है स्टैम्प इन्वॉल्व। तो इस प्रकार से आप इसको याद कर सकते हो। नंबर ट्वेंटी फोर है क्या, गौरमे। गौरमे मतलब क्या है कि जो फूड और ड्रिंकिंग में अच्छी नॉलेज रखता है। फास्टिडियस भी वही होता है, फास्टिडियस मतलब जो फूड और ड्रिंकिंग की अच्छी नॉलेज रखता है उसके लिए गौरमे। और कॉइनश्योर मतलब होता है जो, जो डिस्क्रिमिनेटिंग, इग्नोरेंट और एम्बिशियस, ट्वेंटी फाइव के लिए क्या है हमारा वर्ड? डिस्क्रिमिन डिस्क्रिमिनेटिंग। डिस्क्रिमिनेटिंग मतलब जो उसके पास इतनी नॉलेज होती है जो डिस्क्रिमिनेट कर सके, मतलब अंतर बता सके कि ये अच्छा है ये बुरा है, ठीक है। इसके पास ये क्रिटिकल नॉलेज होती है कॉइनसोर के पास। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने ये जो एक्सरसाइज है कंप्लीट कर ली है। आगे एक और एक्सरसाइज दी दी है, ठीक है। अगर मैं इसको कराऊंगा तो इसकी जो बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इसकी वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाने वाली है। तो आज मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो वर्ड यहाँ पर दिए गए हैं मैं ये वर्ड्स आपके लिए छोड़ जाता हूँ। इनको आप वीडियो को पॉज कीजिए और ख़ुद से अटैम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, सो दैट, ठीक है, सो दैट आपकी नॉलेज भी थोड़ी बहुत बढ़े और आप अपने दिमाग पर जोर डालें कि किस प्रकार से, क्योंकि ये सारे वही वर्ड हैं जो पीछे दो एक्सरसाइज में मैंने आपको बता दिए और उसके पहले वीडियो में मैंने आपके, आपको बता दिए हैं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा और अगर ये लेक्चर्स आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है तो कि आप अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए और कमेंट करके पिछला जो लेक्चर था डे नाइन वाला, उसमें जो आपने टेस्ट किए हैं, ठीक है, वहाँ पर आपके कितने नंबर आए हैं वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए ईमानदारी के साथ में। जितने भी आपके आए हों, जितने भी वर्ड ने आपने अटैम्प्ट किए हों, चाहे आपने दस वर्ड अटैम्प्ट किए, आपने बीस वर्ड अटैम्प्ट किए, ठीक है, तो उसमें से जितने वर्ड आपने अटैम्प्ट किए उसमें से कितने मार्क्स आपको आए हैं वो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपनी जो नॉलेज है वो किस प्रकार से इम्प्रूव करनी है या फिर कहाँ पर आप लैक कर रहे हैं। तो ये लेक्चर आपके लिए था और ये लेक्चर बहुत ही शानदार अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया कि कैसे आप, आज तो हमने बल्कि दस के बजाय बहुत सारे बीस पच्चीस वर्ड मेरे ख्याल से रिवाइज़ कर लिए जल्दी जल्दी में, ठीक है। इसलिए मैंने थोड़ी सी स्पीड भी आज अपनी बढ़ा के रखी थी ताकि बहुत ज़्यादा जितने भी वर्ड्स हैं वो मैं कवर कर सकूँ। तो मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि अगर मैं आपकी लाइफ में वैल्यू एडिशन कर रहा हूँ तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप भी अपनी तैयारी के लिए, अपने दोस्तों की तैयारी के लिए उनकी लाइफ में वैल्यू एडिशन ज़रूर करेंगे। अगले लेक्चर का इंतज़ार कीजिए, तब तक थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।